आलो फ्रेंड, वेलकम तो माई चैनल, बेस्ट गडिनिग, फ्रेंड आज आपके साथ माई सीयर करने जा रहा हूँ, एडेनियम प्लांट, एडेनियम प्लांट पे ज्यादा से ज्यादा फ्लावर हम कैसे पा सकते हैं, इसकी जनकारी अज हम आप लोगों के साथ सीहर करेंगे आप देख रहे हैं यह मेरा अडेनियम प्लांट जिसकी प्रूनिंग मैंने फिर्वारी मन्त के लास्ट विक में मैंने किया था और जैसा कि अब देख सकते हैं इस पे कितने सारे फ्लावर्ट जो हैं अब ही आ चुके हैं इसका कॉडेक्स जो है जैसा कि अब देख सकते हैं काफी खुशूरत और बड़ा है फ्रेंड्स यह देखने से ऐसा लगता है कि जैसे कोई बोंसाई प्लांट हो जब भी हम एडेनियम का बोंसाई बनाते हैं तो उसका रूट ग्रोइंग जो है वो इसी प्रकार का होता है जैसा कि आप देख सकते हैं कि यहां हमने एडेनियम का बोंसाई बना रखा है यह पहला और यह दूसरा बोंसाई इसका भी रूट जो है उसी प्रकार का ग्रोह हो रहा है लेकिन यह रूट जो है वो निच्रोली ग्रोह है इसमें हमने कोई छेड़चाड नहीं किये इसी प्रकार और हमारे पास जो एडेनियम है उनका फ्लावरिंग जो है स्टार्ट हो चुका है जैसा कि इसका फ्लावर आप देख सकते हैं फिर यह फ्लावर आप देख सकते हैं फिर इसका फ्लावर आप देख सकते हैं फिर इसमें भी बहुत सारे फ्लावर्स है इसमें भी बहुत सारे फ्लावर्स है इसका फ्लावर्स आप देख सकते हैं यह ब्लेक डेनियम इसका फ्लावर्स आप देख सकते हैं इसका फ्लावर सब देख सकते हैं और हमारे पास यो भी अड़नियम है सब का फ्लावर सब देख सकते हैं फ्रेंज बहुत कानी करते हैं यह मेरा सबसे पूराना अड़नियम है जो तक्रीबान 20 वर्सों से मेरे पास है इसका भी कॉड़क सब देख सकते हैं इसके ब्रांचेज काफी मोटे हो गया है इसका भी पूरुनिंग हमने फिवर्वारी मा के इंड में किया था इससे बहुत सारे बार्स आ चुके हैं फ्लावरिंग भी जूरू हो चुकी है तो फ्रेंज सम सबसे जरूरी यह है कि यह एक डेजर्ट प्लांट है जिसे डेजर्ट कोज भी हम लोग बोलते हैं और जो है बहुत कम केर वाला प्लांट है लो केरिंग प्लांट है लो मेंटेनेंस प्लांट है तो इसमें हम करेंगे क्या कि पहले हम जानते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावर पाने के लिए या अड़नियम के केर के लिए हम क्या कर सकते हैं कि यह प्लांट हम जहां भी रखे वहां कम से कम पांच घंटे का धूप इस प्लांट को मिलना चाहिए कम से कम पाँच गंटे उसके बाद इसका स्वैल जो है वो स्वैल जो हम इसमें उज़ करते हैं उसकी जनकारी हम आपको बाद में कभी वीडियो बना कर और आपके साथ सेयर करेंगे लेकिन इसका स्वैल जो होना चाहिए वो well drain स्वैल होना चाहिए जिसमें पानी आसानी से जो है वो बाहर गियो निकल सके अब बाद करते हैं उसके फटिलैजर की कि हमने इसमें कौन सा फटिलैजर उच किया है जिसके चलते इतने सारे फ्लावर जो है वो एडेनियम पे अभी आ चुके हैं यह है इसका फर्टिलाइजर यह लिक्वीड फर्टिलाइजर है इसी fertilizer का यूज हम अडेनियम के हर पौधे में करते हैं दोस्तों अभी यह जानना ज़रूरी है कि यह fertilizer यह है जो हमने बनाया कैसे और इसमें कौन-कौन से यह फूरी तरह organic fertilizer है इसमें organic fertilizer के अलावे हमने कोई चीजी इसमें mix नहीं किया तो सबसे पहले ज़रूरी यह है कि हम इसमें कौन-कौन सा fertilizer जो है उसमें ले सकते हैं और क्या-क्या इसमें add किया हुआ है तो पहला जो है तुकि अभी गर्मियों का मौसम है इसलिए cow-dunk fertilizer जो है उसका यूज हम नहीं करें तो ही अच्छा है अगर करे भी तो वो कम मात्रा में उच करें तो उसकी जगा है उसका यूज कर सकते हैं इसमें बर्मि कमपोस्ट हमने लिया है वो लिया है 200 mg उसके बाद हमने इसमें एड किया है नीमखली नीमखली एक बहुत अच्छा pesticide है इसलिए फंगल इंफेक्शन के लिए हम उसमें नीमखली यूज करते हैं यह तिसरी चीज चौती चीज हमने जो इसमें एड की है वो है बनाना पिल बनाना पिल का लिक्वीड जो होता है उसको लिक्वीड फॉर्म में करके और उसका यूज हमने इसमें किया है और हमने जो टी कमपोस्ट होता है वो भी हमने इसमें एड किया है उसके बाद हम इसमें पीनट्स जो आता है उसका उपर का छिलका जो होता है उपर के छिलके को धूप में सुखा कर और उसको आप क्या कर सकते हैं या तो मिक्सी में या पिर किसी प्रकार उसका डस्ट बना ले और उस डस्ट का यूज हमने इसमें किया है इतने सारे इवज करने के बाद हम क्या करते हैं कि जैसे यह बकट है इसमें जो है हम जो है तक्रीबन दस लिटर पानी इस बकट में हम लेंगे और दस लिटर पानी में यह जितने फटिलाजर हमने आपको बतलाए है उसके अंदर हाइट कर देना है और उसको तक्रीबन चार दीनों तक छाय वाले जगाप पे उसको ढखक कर और आप छोड़ देंगे चार दीनों बाद जो फटिलाजर अब तर तयार हो गया तुकि इसमें बहुत सारे फटिलाजर जो है वो हम यूज कर चुके हैं इसलिए इसकी मातरा इतनी कम हो गई है और क्या करेंगे यह फटिलाजर जो है चार दीनों बाद जब तयार हो जाता है तो जैसे कि इसको हमने अगर दस लितर पानी में मिलाया है तो हम करेंगे कि जैसे ये मग का वन फॉर्थ जो है वो फर्टिलाइजर लेंगे और इसमें पूरा पानी जो है इसमें हम भढ़ देंगे रम फॉर्थ लेने के बाद हम क्या करेंगे इसका पूरा पानी इसमें वो अड़ करेंगे अब जैसे ये फर्टिलाइजर आपका रेडी है अब इसको क्या करेंगे हम पॉधे में इसको गमले के हिसाब से इसको डाल लेंगे क्योंकि ज्यादा मैं इसलिए नहीं दे रहा हूं कि कुछ ही दिनों पहले हमने इसमें ये फर्टिलाइजर रेज़ किया था इसी प्रकार हम इसमें डालेंगे और याद डालने के बाद चुकि स्लो रिलीज फर्टिलाइजर है इसे कोई हार्म भी नहीं है कुछ ज्यादा या कम अगर इसमें अगर चला भी जाता है गमले के अंदर तो भी कोई हार्म नहीं है पौधे वो कोई नुकसान नहीं है और उसके बाद इसका आप जो है अभी ये सारे पौधे जो है वो इतने फ्लावर जो है आप देख सकते हैं तो दोस्तों अगर ये मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक करना ना भूले और सब्सक्राइब करना ना भूले और प्लीज प्लीज आपसे यह आगरा है कि बेल आइकन जो है उसको प्रेस करें कि चुकि है अगर हम अपना नेक्स वीडियो जो डालते हैं वो आप तक आसानी से पहुंच सेकें थैंक्यू दोस्तों नमस्कार